Hello everyone, welcome to my channel. तो आज मैं आपके लिए फिर से ना एक अच्छा सा thalposh लेके आई हूँ, जिसकी मैंने जो ऊन है ना वो सारी ही देखिए टू प्लाई की है और जो मेरा क्रोशिया है वो two point seven five M M का है। तो चलिए देर ना करते हुए फटाफट से शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, ये देखिए इस तरह से नॉट लगाएंगे और एक दो तीन चार पाँच चैन लेंगे। पांच चैन लेने के बाद लास्ट वाली चैन में डाल के इसे यहीं से निकाल लेंगे और ये राउंड बन जाएगा। फिर एक दो तीन, तीन चैन लेंगे और इसमें ना डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से, ठीक है। तो इसमें ना हमें जो टोटल डबल क्रोशिया बनाने हैं वो बारह डबल क्रोशिया बनाने हैं। तो ये बारह डबल क्रोशिया बना के फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए ये पूरा हो गया। उसके बाद में हम यहाँ पे ना इसे ये वाली जो हमारी चैन थी उसमें डाल के जॉइंट कर देंगे। फिर से हम यहाँ पे ना तीन चैन लेंगे और फर्स्ट वाली चैन में ही डाल के एक डबल क्रोशिया और एक ये चैन, तो दो हो गए। और फिर अगले वाली चैन में फिर से दो डबल क्रोशिया, उससे आगे वाली चैन में फिर से दो डबल क्रोशिया। तो ऐसे ही हमें ये सेकंड वाला राउंड पूरा करना है। तो ये वाला राउंड पूरा करके फिर दिखाती हूँ, ठीक है। देखिए अब हमने ये पूरा का पूरा कंप्लीट कर लिया है। फिर से हम इसे इसमें ही जॉइंट कर देंगे। उसके बाद में हमें फिर से तीन चैन लेनी है। फर्स्ट वाली चैन में डाल के एक डबल क्रोशिया, फिर उससे आगे वाली चैन में डाल के दो डबल क्रोशिया, ठीक है। फिर उससे आगे वाली जो चैन है इसमें हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और उससे आगे जो चैन है उसमें फिर से हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो अब इस ये वाले राउंड में हमें एक चैन में एक डबल क्रोशिया बनाना है और एक चैन में हमें दो डबल क्रोशिया बनाने हैं। तो ये उस तरह से हमें पूरा कंप्लीट करना है। तो कंप्लीट करके फिर दिखाती हूँ। ये देखिए हमारा पूरा हो गया है। उसके बाद में हम इसे यहीं पे जॉइंट कर लेंगे। जॉइंट करने के बाद अब हम इसे यहीं पे ना कट कर देंगे, ठीक है। अब हम इसमें ना दूसरा color ज्वाइन करेंगे इस तरह से, और ये देखिए ये अच्छे से टाइट कर लेंगे। फिर एक दो तीन, तीन चेन लेंगे और यहीं पे डाल के हम इसमें एक डबल क्रोशिया, एक हमारी चैन हुई तो दो हो गए, और अब ये तीन और ये चार, हमने चार डबल क्रोशिया बना लिए हैं। उसके बाद में हम एक दो, दो चैन लेंगे और यहाँ से एक दो तीन, तीन चैन छोड़ के फोर्थ वाली चैन में डाल के हम यहाँ पे फिर से चार डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से।
ये तीन और ये चार। फिर से दो चैन लेंगे, यहाँ पे तीन चैन छोड़ेंगे और फोर्थ वाली चैन में डाल के हम फिर से चार डबल क्रोशिया बनाएँगे। तो ऐसे ही हमें ये ना ऊपर ये पूरी लाइन बनानी है, हर तीन चैन छोड़ के फोर्थ वाली चैन में चार डबल क्रोशिया। तो ये पूरा करके फिर दिखाती हूँ। ये देखिए हमारा है ना ये पूरा हो गया है इस तरह से। पूरा करने के बाद अब हम यहाँ पे डाल के इसे ज्वाइन कर देंगे। ज्वाइन करने के बाद हमें क्या करना है, फिर से एक दो तीन चैन लेंगे और ये देखिए ये जो हमारे चार डबल क्रोशिया थे ना, इसके बीच में यहाँ पे डाल के हमें फिर से चार डबल क्रोशिया बनाने हैं। तो ये एक दो, ये तीन और ये चार, ठीक है। फिर से दो चैन लेंगे और यहीं पे डाल के अगले वाले जो ये चार डबल क्रोशिया इनके बीच में डाल के फिर से चार डबल क्रोशिया बनाने हैं इस तरह से, ठीक है। फिर से दो चैन लेंगे और फिर से ना यहाँ पे डाल के चार डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इसी तरह से ये हम पूरी कंप्लीट लाइन कर लेंगे। ये देखिए हमारी पूरी लाइन पूरी हो गई है। अब हमें ना वही दो चैन लेके इस चैन में डाल के इसे ज्वाइन कर लेंगे। ज्वाइन करने के बाद फिर से यहाँ पे तीन चैन लेंगे और जो ये चार डबल क्रोशिया थे इसी के अंदर बीच में डाल के हम चार डबल क्रोशिया यहाँ पे बना लेंगे, ठीक है। ये हो गया। उसके बाद हमें क्या करना है, एक दो तीन, तीन चेन लेनी है और ये देखिए ये जो हमारी है ना दोनों चेन है के बीच में ऐसे डाल के हमें ऐसे हमें यहाँ पे डबल क्रोशिया, एक सेकेंड, ये देखिए ये तीन चेन लेने के बाद अब हम ये वाले जो ये हैं इसमें ऐसे डाल के ऐसे ही निकाल देंगे। पूरा बड़ा क्रोशिया हमें नहीं बनाना है, सिंपल क्रोशिया से करेंगे। फिर एक दो तीन, तीन चेन लेंगे और फिर से जो ये चार डबल क्रोशिया है इनके बीच में डाल के हम यहाँ पे इस तरह से चार ही डबल क्रोशिया बना लेंगे, ठीक है। अगर आपको बड़े वाला बनाना है तो जैसे मैंने बताया था वैसे बना लेना पहले, और ये इस तरह से बना सकते हैं।
ये देखिए, तीन चैन ली और सिंपल क्रोशिया यहाँ पे डाल के इन दोनों चैन के बीच में और ये इस तरह से बना लिया। फिर से हम तीन चैन लेंगे और फिर से यहाँ पे ना चार डबल क्रोशिया बनाएँगे। तो ये ऐसे ही हमें पूरी लाइन बनानी है। तो ये पूरा बना के फिर दिखाती हूँ आपको। तो ये देखिए हमारा है ना इस तरह से है ना ये डिज़ाइन बन के तैयार हो गया है। अब हमें है ना फिर से यहाँ तीन चेन ले ली हमने और ये चेन में डाल के इसे जॉइन कर देंगे। जॉइन करने के बाद अब हम इसे यहीं पे कट करेंगे। कट करने से बाद हम कोई भी दूसरा color लेंगे। आप चाहें तो एक ही color में बना सकते हैं, लेकिन मैंने इसे ना दो तीन color में बनाया है तो मैं इसमें दूसरा color ज्वाइन करूँगी। ये देखिए इस तरह से ये ज्वाइन हो गया। होने के बाद एक सेकेंड, एक बार इसी में डाल के ये और अच्छे से ज्वाइन हो जाएगा। देखिए फिर एक दो तीन, तीन चेन लेंगे और यहीं पे डाल के ये जो चार डबल क्रोशिया हैं इनके बीच में ही डाल के हम चार डबल क्रोशिया बना लेंगे इस तरह से। ठीक है, फिर एक दो तीन, हम यहाँ पे ना तीन चैन लेंगे और तीन चैन लेने के बाद अगले वाले जो चार डबल क्रोशिया हैं इनके बीच में डाल के हम यहाँ पे फिर से चार डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए हो गया। फिर से तीन चैन लेंगे और यहाँ पे फिर से चार डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। तो ऐसे ही हम ये पूरी की पूरी लाइन कंप्लीट करेंगे। तो ये देखिए, ये यहाँ तक हमने ना फिर से तीन चैन लेके लास्ट में और इस चैन में डाल के इसे जॉइन कर लिया है। उसके बाद में हमें फिर से यहाँ पे एक दो तीन, तीन चैन लेंगे और इसमें डाल के फिर से चार डबल क्रोशिया बनाएंगे। और हाँ, मुझे आपको एक चीज़ और बतानी थी, अगर है ना आपका इस तरह से हो जाए, देखिए जैसे ये इस तरह से है ना झोल सा आता है ना, अगर वो आ रहा है, सिंपल वाला है ना, एकदम प्लेन नहीं हो रहा है, तो आपको क्या करना है कि अब जैसे हमने यहाँ पे तीन चैन ली थी तो हम यहाँ पे एकदम तीन चार, चार चैन कर देंगे और चार चैन करके तब हम चार चार डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। तो ये क्या होगा फिर, आ, इसमें ना बिल्कुल झोल नहीं आएगा, मतलब ये टाइट नहीं होगा और ये अच्छे से पूरा बन जाएगा। तो इसी तरह से हम ये पूरी लाइन कंप्लीट करेंगे। तो ये पूरा करके फिर दिखाती हूँ।
तो ये देखिए हमारा ये पूरा हो गया। अब मैंने यहाँ पे ज्वाइन करके फिर से चार डबल क्रोशिया बना लिए। अब हमें इसमें क्या करना है, ये देखिए एक दो तीन चार, चार चैन लेनी है और ये लास्ट वाली इन दोनों चैनों के बीच में डाल के एक सिंपल क्रोशिया बनाना है। फिर उसके बाद में एक दो तीन चार, चार चैन फिर से लेनी है और फिर से यहाँ पे चार डबल क्रोशिया बनाने हैं। ठीक है, है ना सिंपल सा एकदम आसान सा Thalposh, इससे आसान तो कुछ भी नहीं होगा। देखिए तीन चार, फिर से चार चैन ली और इन दोनों चैनों के बीच में डाल के हमने सिंपल क्रोशिया बना लिया। फिर से चार चैन ली और यहाँ पे डाल के फिर से हमने चार डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ऐसे ही हमें ये पूरा का पूरा कंप्लीट करना है। ठीक है, और इसके ऊपर जो हम है ना डबल क्रोशिया बनाएंगे वो फिर से हम चार डबल क्रोशिया और जो हमारे यहाँ पे चैन होगी वो हम पांच चैन बनाएंगे। ठीक है, पांच चैन, फिर चार डबल क्रोशिया, फिर पांच चैन, फिर चार डबल क्रोशिया, ऐसे ही दो लाइनें बनाएंगे और फिर से ये बनाएंगे। तो इसी तरह से हमें ना ये पूरा का पूरा कंप्लीट करना है। तो ये देखिए, ये है ना सिंपल सा हमने जैसे बनाया था ना वैसे ही मैंने इसका ये वाला आपको बता ही दिया था। अगर आपको इसे ना काफ़ी बड़ा बनाना है तो सेम इसी तरह से एक या दो चैन बढ़ा के आप ऊपर की साइड में बनाते जाइए और जितना बड़ा आपको चाहिए आप उतना बड़ा बना सकते हैं। मुझे इतना ही चाहिए होता था तो मैंने इसे इतना बनाया है। और इसके जो ये कंगूरे हैं उसकी वीडियो भी निकल गई है, तो मैं आपको है ना दोबारा से ना ये बता देती हूँ। ये सिंपल है बनाना। इसमें बस क्या करना है कि जो हमने ये चार डबल क्रोशिया बनाए हैं ना, इसमें हम डाल के एक, पहले हम यहाँ पे ना ब्लू वाली ऊन ज्वाइन कर लेंगे और फिर एक दो तीन चार पाँच छः, छः चेन लेंगे और दो चेन और एक्स्ट्रा ले लेंगे। फिर हम इसे ना फंदे को इस तरह से खींचेंगे और फर्स्ट वाले में ही डाल के एक बार क्रोशे के ऊपर और एक शुरू वाला था, दो हो गए और ये तीन और ये चार। ठीक है, इन सबको एक साथ इस तरह से निकाल देंगे। फिर अगले वाले में डालेंगे चैन में और फिर से चार बार फंदे है ना हम क्रोशे के ऊपर लेंगे। तो एक बार हो गया था, ये दो तीन और ये चार, इन सबको हम एक साथ ऐसे निकाल देंगे। फिर एक दो तीन और ये चार चार चैन लेके और इसी में डाल के हम यहाँ पे सिंपल क्रोशिया से इसे ज्वाइन कर देंगे। उसके बाद में एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः छः चैन लेंगे और जो हमारे ये चार डबल क्रोशिया है, इसमें लास्ट वाला जो डबल क्रोशिया है उसके पास डाल के इसे इस तरह से ज्वाइन कर लेंगे। फिर एक, दो, तीन, चार चैन लेंगे और जो ये हमारा सिंपल क्रोशिया था ना यहाँ पे यहाँ पे डाल के इसे सिंपली ज्वाइन कर लेंगे। फिर से चार चैन लेंगे और जो हमारा ये डबल क्रोशिया है चार, में फर्स्ट वाले में डाल के इसे ज्वाइन कर लेंगे। जो ये फर्स्ट वाला है ना, इसमें डाल के इसे ज्वाइन कर लेंगे और फिर यहाँ पे ना एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ आठ चेन ले ली छः हमने शुरू में ली और दो ये एक्स्ट्रा। उसके बाद में इस तरह से खींचेंगे और फिर से ये ना चार बार फंदे हम क्रोशिया के ऊपर इस तरह से लेंगे, ठीक है? और फिर इन सबको एक साथ निकाल देंगे। फिर आगे वाली चैन में डालेंगे और फिर से ये फंदे क्रोशिया के ऊपर इस तरह से ये देखिए दो हो गए, तीन, चार, और इन सबको एक साथ निकाल देंगे। फिर एक, दो, तीन, चार चैन लेंगे और इसी में डाल के इसे सिंपल ही ज्वाइंट कर लेंगे। फिर यहाँ पे हम छः चैन लेंगे और ये लास्ट वाला जो डबल क्रोशिया है चार में से, उसमें डाल के इसे इस तरह से ज्वाइन कर देंगे। ठीक है? फिर एक, दो, तीन, चार चार चैन लेंगे। फिर जो ये नीचे सिंपल क्रोशिया उसमें ज्वाइन करेंगे, फिर से चार चैन लेंगे और ये इसमें यहाँ पे ज्वाइन कर देंगे। और ये जहाँ से हमने शुरू किया था वहाँ से हम तक कर दिया है। अब इसे हम यहाँ पे ये ना कट कर देंगे। तो ये देखिए हमारे ना इस तरह से इसमें ये कंगूरे अगर आपको बनाने हैं तो ये बन के तैयार हो जाएँगे। ठीक है? तो ये देखिए हमारा बन के ना कुछ इस तरह से है ना पूरा ये तैयार हुआ है। मैं थोड़ा दूर से दिखा रही हूँ आपको, जिससे ये आपको थोड़ा छोटा भी लग रहा होगा, जिससे ये आपको है ना अच्छे से समझ आ जाए। तो आपको ये कैसा लग रहा है मुझे एक कमेंट करके ज़रूर बताना। और जितना भी आपको बड़ा बनाना है वो मैंने आपको बता ही दिया है कि है ना आप कितना बड़ा बनाएँगे तो आपको कैसे बनाना है, तो उस तरह से आप बना लीजिए। आपको ये कैसा लगा है मुझे कमेंट करके बताएँगे। और हाँ, आजकल आप सब्सक्राइब बिल्कुल नहीं कर रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना।
बेल आइकन भी प्रेस कर देना, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। ठीक है, अगर इसमें कोई भी कंफ्यूजन है, कुछ भी लगता है तो आप मुझे ना कमेंट कर सकते हैं और मैं आपको अच्छे से बता दूँगी। Okay, bye everyone and thanks for watching.